हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। Recruitment आ रही है दोस्तों Reserve Bank Of India service board की तरफ से। Reserve Bank Of India की ये Recruitment है। काफ़ी देर से जो है वो इंतजार था इस Recruitment का, फाइनली ये Recruitment आउट हो चुकी है और 28 तारीख से ही आवेदन जो है वो शुरू हो चुके हैं और notification भी इसका जारी कर दिया गया है। लिंक आपको सारे इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको किसी भी टाइम पे लगे कि आपको इनफ इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, आप जाके अप्लाई करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। Recruitment काफ़ी अच्छी है। Officer Grade B के लिए आवेदन मांगे गए हैं और अक्रॉस इंडिया कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऑलरेडी पता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे जो है वो बताई गई हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज जब आप अप्लाई करने जाएंगे उसके बाद आपको परेशानी आ सकती है। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन-कौन कर सकता है, कब तक आवेदन चलेंगे और किस किस Recruitment के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज किसमें ज़्यादा है, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स बता देता हूँ कि 28/1 से आवेदन शुरू है और 15 फरवरी 2021 तक चलने वाले हैं और आपके जो एग्जामिनेशन होंगे वो मार्च और अप्रैल में जो है वो होने वाले हैं। अप्लाई करने के लिए आपको जो है वो इसी लिंक पे आके अप्लाई करना है। यहाँ पे click here for new registration पे क्लिक करके आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। टोटल वैकेंसीज 322 है, यानी कि 322 वैकेंसीज है जिसके लिए जो है वो ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। कंपटीशन थोड़ा हाई रहने वाला है, लेकिन अगर आप तैयारी करके जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। Recruitment के बारे में डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ जो है वो नजर डाल लेते हैं। Recruitment के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग मेन फोकस करेंगे वो पहली Recruitment में करेंगे, यानी कि Officer Grade B जनरल के लिए, क्योंकि ज़्यादा वैकेंसीज इसी में है। 217 वैकेंसीज हैं जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं और ज़्यादातर लोग इसी में जो है वो अप्लाई करने वाले हैं। तो मेन हम लोग जो है वो ये पहली जो Recruitment है इसके बारे में ज़्यादा बात करने वाले हैं। बाकी, अ, ऑफिसर 2 और 3 के लिए भी यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं Grade B के लिए, जिसमें 29, 23 वैकेंसीज हैं मास्टर डिग्री के साथ। बात करें दोस्तों यहाँ पे सैलरी की, तो अगर आप, अ, Reserve Bank Of India में काम करने चाह रहे हैं, आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको सैलरी की चिंता कम ही करनी चाहिए। बाकी यहाँ पे जो है आपकी सैलरी 50,000 से ज़्यादा जो है वो रहने वाली है, अलाउंस डाले जाएंगे। बेसिक यहाँ पे 35,000 पर मंथ का जो है वो मिलने वाला है, वो भी सारे अलाउंस काट के। बाकी जब अलाउंस डाले जाएंगे तो सैलरी अच्छी खासी आपको इसमें मिलेगी। बात करें दोस्तों एज लिमिट की, तो 21 साल मिनिमम एज का क्राइटेरिया रखा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो 30 साल रखी गई है। आपकी एज 21 से कम और 30 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। एस सी एस टी को 5 साल की एज रिलैक्सेशन गवर्नमेंट रूल की तरफ से दी जाती है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को 10 साल की एज रिलैक्सेशन जो है वो दी जाती है। अगर आपको ये चीज़ ऑलरेडी पता है बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो जान लीजिए। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको notification का।
Recruitment जनरल के लिए यहाँ पे Officer Grade B के लिए अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों 60% मार्क्स जो है यहाँ पे मांगे गए हैं, आपके 60% मार्क्स होने चाहिए, लेकिन अगर 50% मार्क्स हैं तो आप फिर भी S C S T P W D candidate आवेदन कर सकते हैं। यानी कि आप अगर S C S T P W D candidate हैं तो आप 50% के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने करी हुई है तो 55% मार्क्स जो है वो होने चाहिए और S C S T P W D हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आप सिर्फ पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आपने किसी तरह की जो है वो ट्वेल्थ के बाद तीन साल का जो है वो ड्यूरेशन का कुछ कर रखा है, कोई कोर्स वगैरह यानी कि कोई क्वालिफिकेशन ले रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इस Officer Grade B जनरल की पोस्ट के लिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे Officer Grade B, उसके बाद मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं डी ई पी आर के लिए, उसके बाद डी एस I am के लिए भी यहाँ पे मास्टर डिग्री आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी M B A P G D M के लिए भी यहाँ पे Recruitment है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, यहाँ पे स्कीम ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो थ्री फेसेस एग्जामिनेशन जो है वो होने वाले हैं, फेस वन, फेस टू और उसके बाद थर्ड जो एग्जामिनेशन है वो इंटरव्यू ही है। यानी कि तीन फेस होंगे, पहले दो फेस में एग्जामिनेशन और उसके बाद तीसरे फेस में जो है वो इंटरव्यू लिया जाएगा। सिलेबस के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपको अलग से लिंक मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिए। उसके अलावा दोस्तों बात करें एग्जामिनेशन की, तो जैसा कि हर बार होता है अक्रॉस इंडिया में एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट किए जाएंगे। आपको एग्जामिनेशन देने के लिए, एग्जाम देने के लिए किसी और सिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरा कहने का मतलब है कि किसी और स्टेट में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपका आपके आसपास की सिटी में ही जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा। मेन बात पे आते हैं एप्लीकेशन फ़ीस। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए सौ रुपये जो है वो रखी गई है। बाकी जनरल, ओ बी सी और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए आठ सौ पचास रुपये जो है वो फ़ीस पे करनी पड़ेगी। बाकी यहाँ पे जो है जब अप्लाई करने जाएंगे तो थोड़ा बहुत टैक्सेस वगैरह जो इंटीमेशन चार्जेस वगैरह है वो भी लग सकते हैं। अप्लाई के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड जो है वो अपनाना है। शुरुआत में मैंने जो लिंक बताया उसी लिंक पे जाके आपको अप्लाई करना है और ऑनलाइन मोड से ही आपको फीस भी पे करनी पड़ेगी। लास्ट डेट पंद्रह फरवरी रखी गई है, आप जो है वो पंद्रह फरवरी तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी हो सके अप्लाई कर दीजिएगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इवेंट्स में उन्होंने इंपॉर्टेंट डेट्स बताई हैं। लास्ट डेट पंद्रह फरवरी, आपके एग्जामिनेशन जो होंगे वो मार्च और अप्रैल में जो है वो होने वाले हैं और इसी के बीच में आपको जो है वो अप्लाई भी करना पड़ेगा, यानी कि जनवरी और फरवरी में आपको अप्लाई करना पड़ेगा और मार्च और अप्रैल में आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं। बाकी ये डेट्स जो हैं ये चेंज भी हो सकती हैं, लेकिन फिलहाल के लिए यही डेट यहाँ पे बताई गई हैं। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। अगर आपने अब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन रीड नहीं करा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला है, जाके एक बार रीड करिए, बहुत सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। उसके बाद आप खुद डिसाइड करिए कि आपको इसके लिए आवेदन करना है या नहीं करना है। अगर आप नहीं करना चाहते तो और बहुत सारी ऑप्शंस हैं आपके लिए, ऊपर आई बटन पे भी आपको वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें कुछ Recruitment के लिए फ़ीस भी नहीं मांगा गया, तो आप चाहें तो उनके लिए भी आवेदन कर सकते हैं।
तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।